हे दोस्तों, welcome to our channel stock market India. आप अगर चैनल में नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर द जेन्युइन इन्फॉर्मेशन, और आपका कोई क्वेरीज है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। दोस्तों आज है थर्ड मई 2021 और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे एक टेलीकॉम सेक्टर का स्टॉक Vodafone Idea को लेके। इसके ऊपर दोस्तों आप लोगों का बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था, तो आज की डेट पे Vodafone Idea के ऊपर एक बहुत बड़ा न्यूज़ सामने आ चुका है Vodafone Idea का fund raising को लेके। चलिए इस वीडियो में हम पूरा का पूरा न्यूज़ बारीकी से चर्चा करते हैं और उसके साथ साथ आपका आगे का क्या रणनीति हो सकता है Vodafone Idea के अंदर, उसके ऊपर भी पूरा डिस्कशन करेंगे। सो प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक देखना ताकि आपको अच्छे से समझ आए। तो दोस्तों अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका डीमैट अकाउंट बन जाएगा। तो दोस्तों काफ़ी दिनों बाद आज Vodafone Idea की share price के अंदर करीबन एक से डेढ़ परसेंट का हमें तेज़ी देखने को मिला। ये जो यहाँ पे प्राइस दिखा रहा है ये लास्ट ट्रेडिंग प्राइस है, बट एक्चुअल जो क्लोजिंग प्राइस है वो करीबन एक से डेढ़ परसेंट आज जंप लगा के क्लोजिंग दिया। अगर आप ध्यान से देखोगे दोस्तों Vodafone Idea के अंदर लास्ट एक महीने बोलिए या लास्ट छः महीने के बात करें, लगातार आपको गिरावा ही नजर आएगा। और आज की डेट में जो जंप लगाया करीबन एक से डेढ़ परसेंट, उसके पीछे का जो सबसे ज़्यादा रीज़न है वह है Vodafone Idea का fund raising, जो कि सितंबर 2020 में ऐसा एक रिपोर्ट नोटिस भेजा था Vodafone Idea की तरफ से बीएसई के ऊपर कि पच्चीस हज़ार करोड़ का fund raising होना था सितंबर 2020 में, बट अनफॉर्चुनेटली वो डिलेट हो गया। बट यहाँ पे और एक fund raising का न्यूज़ Vodafone Idea की तरफ से आ चुका है। सबसे पहले दोस्तों मैं आ चुका हूँ यहाँ पे न्यूज़ के ऊपर C N B C T V eighteen की वेबसाइट में। तो दोस्तों ये न्यूज़ का अपडेट है आज की डेट पे, यानी थर्ड मई two thousand twenty, twenty one, शाम को सात बजे का ये LATEST NEWS है Vodafone Idea के ऊपर। देख सकते हो दोस्तों headline, Vodafone Idea expects initial fund raising of rupees साढ़े सात हजार करोड़ बाय जून एंड, यानी क्वार्टर वन की एंड के अंदर दोस्तों Vodafone Idea ने इनिशियल fund raising करने वाला है, ऐसा एक्सपेक्ट किया जा रहा है। शब्द के ऊपर ध्यान देना दोस्तों, ये कोई कंफर्म न्यूज़ नहीं है। ऐसा Vodafone Idea की तरफ से एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि साढ़े सात हज़ार करोड़ का fund raising हो सकता है जून क्वार्टर की एंड के अंदर, यानी क्वार्टर वन की एंड के अंदर। चलिए नीचे चल के और भी डिटेल में पढ़ लेते हैं कि एक्चुअल न्यूज़ क्या है। देखिए Vodafone Idea यानी Vi expects to conclude its delayed fund raising. Delayed fund raising ऐसा शब्द क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि ये fund raising दोस्तों एक्चुअली सितंबर 2020 में हुआ होना चाहिए था, जो कि अराउंड जो वैल्यूएशन था fund raising था वो था पच्चीस हज़ार करोड़ का। वही fund raising दोस्तों डिले हो गया, तो वो fund raising अभी जून के एंड के अंदर ऐसा एक्सपेक्ट किया जा रहा है Vodafone Idea की तरफ से, ऐसा हो सकता है fund raising जून के एंड के अंदर। Initially of around One billion dollar around साढ़े सात हज़ार crore by June end, the Economic Time reported quoting people familiar with the matter. Economic Time के ऊपर ये न्यूज़ सबसे पहले आया था, रिपोर्ट किया गया था Vodafone Idea की तरफ से। चलिए नीचे चल के और भी डिटेल में जान लेते हैं। उसको छोड़ के दोस्तों यहाँ पे और भी एक न्यूज़ है, जैसे कि ये fund raising में कौन कौन सा प्राइवेट सेक्टर या पब्लिक सेक्टर लेंडर्स यानी बैंक हिस्सा लेगा, जैसे कि State Bank of India, Punjab National Bank, IndusInd bank, ICICI bank, Yes bank, IDFC bank and HDFC bank, सारे बड़े छोटे बैंक इंडिया के अंदर ये fund raising में पार्टिसिपेट करने वाला है। उसको छोड़ के दोस्तों नीचे और भी कुछ लिखा हुआ है, जैसे कि आपको पता ही होगा Vodafone Idea के ऊपर कितना ज़्यादा कर्जा है और इतना ज़्यादा कर्जा होने के लिए Vodafone Idea का share price कहाँ सौ रुपये से बीच में तीन रुपये चार रुपये में आ गया था। तो वही लिखा हुआ है कि जितना जितना कर्जा है Vodafone Idea के ऊपर वही कर्जे के ऊपर बात कर रहा है। और लास्ट ईयर आपको याद होगा ये जो मैं अभी आपको बोला कि Vodafone Idea first around पच्चीस हज़ार crore fund raising plan in September 2020 में वो होना, मतलब एक ऐसा रिपोर्ट किया गया था Vodafone Idea की तरफ से नोटिस भेजा के, तो वो अनफॉर्चुनेटली डिलेट हो गया। तो अभी देखना यह है कि ये जो जून एंड के अंदर टाइम दिया है साढ़े सात हज़ार करोड़ के fund raising, ये होता है या नहीं होता है। देखिए शब्द के ऊपर ध्यान, ध्यान देना दोस्तों, ये कोई कंफर्म न्यूज़ नहीं है, मैं आपको क्लियर करके बता के रखना चाहता हूँ। यहाँ पे Vodafone Idea की तरफ से भी क्लियर करके रखा है कि ऐसा एक्सपेक्ट किया जा रहा है, यानी हो भी सकता है ना भी हो, हो सकता है, कंफर्म न्यूज़ नहीं है। अब बात आती है कि Vodafone Idea की शेयर के ऊपर कुछ यहाँ पे हम टेक्निकल सपोर्ट लेवल्स की बात करूंगा, क्योंकि अगर देखा जाए दोस्तों ये तीन महीने का चार्ट पैटर्न है। देखिए तीन महीने के अंदर share price कहाँ से कहाँ तक आ गया। देखिए बारह तेरह रुपये में चल रहा था, जहाँ पे फेब्रुआरी के एकदम मिडिल वीक पे बारह तेरह रुपये से दोस्तों एकदम share price गिरते गिरते आठ रुपये साढ़े आठ रुपये पे पहुंच चुका है, यानी करीबन पचास परसेंट शेयर ब्रेक हो गया, टूट गया है। अब बात करूंगा सबसे पहले या इसका जो support level and RSI index का। अगर आप देखोगे आरएसआई इंडेक्स दोस्तों 36 के आसपास चल रहा है, यानी ओवरसोल्ड जोन पे अभी नहीं पहुंचा है। 30 क्रॉस करके अगर नीचे चला गया तो आरएसआई इंडेक्स दोस्तों उसे ओवरसोल्ड माना जाता है। सबसे पहली बात दोस्तों हम बात करेंगे सपोर्ट इंडेक्स, सपोर्ट क्या है। इसके पहले भी जब Vodafone Idea में गिरावट आया था तो यहाँ पे जो लेवल्स निकल के आ रहा है दोस्तों, सबसे पहला लेवल्स है ये जो साढ़े सात रुपये का लेवल्स, इसके अंदर दोस्तों Vodafone Idea को बहुत ही सॉलिड सपोर्ट मिला था। ठीक है, मैं एक साल का चार्ट पैटर्न ओपन करूंगा ताकि आपको थोड़ा सा समझने में ईजी हो जाए। देखिए ये जो साढ़े सात रुपये का जो लाइन मैं यहाँ पे दे दिया, ये जो साढ़े सात रुपये का ये लेवल दोस्तों बहुत ही ज़्यादा कॉन्क्रीट स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के रूप में काम करने वाला है आइडिया के शेयर के लिए, क्योंकि इसके पहले एक बार दो बार नहीं बल्कि जब से लास्ट ईयर आपको याद होगा मई की टाइम पे यहाँ पे जो साढ़े सात रुपये का लेवल क्रॉस करके ऊपर भागा था शेयर, उसके बाद से देखिए यहाँ पे शेयर में तो ज़रूर गिरावट आया, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, उसके बाद देखिए आज की डेट पे पाँच बार, यहाँ पे करीबन चार से पाँच बार दोस्तों ये साढ़े सात से आठ रुपए के लेवल के ऊपर Vodafone Idea की शेयर को सपोर्ट मिल चुका है। तो सबसे पहला सपोर्ट लेवल तो यही है। अब बात आता है क्या आपको Vodafone Idea में निवेश करना चाहिए या नहीं। दोस्तों मेरे तरफ से एक बिल्कुल एकदम सीधे क्लियर कट आंसर है कि दोस्तों अगर आपको इसमें निवेश करना है तो आप इसको एक पेनी शेयर्स के रूप में देख लीजिए, यानी पेनी शेयर्स में आप जितना निवेश करते हो वही समझ लीजिए, आप ज़्यादा समझदार हो दोस्तों, आप खुद ही समझ जाइए कि उतना ही निवेश कीजिए अपने पोर्टफोलियो का एक बहुत ही छोटा सा परसेंटेज, आधा परसेंट या एक परसेंट आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हो। उतना ही निवेश करना। कल अगर share price आठ या साढ़े आठ रुपये से गिरते गिरते तीन रुपये पे भी आ गया तो आपको बहुत बड़ा कोई नुकसान उठाना ना पड़े। अदरवाइज आप, आपको अगर टेलीकॉम सेक्टर में निवेश करना है तो भारती एयरटेल से बेटर कोई ऑप्शन हो ही नहीं सकता। आज की डेट में भारती एयरटेल अपना निफ्टी फिफ्टी में हाईएस्ट गेनर भी बना, साढ़े पाँच परसेंट के ऊपर हमें तेज़ी भी देखने को मिला भारती एयरटेल के अंदर। तो भारती एयरटेल अच्छा ऑप्शन है आपके लिए। बट अगर आपके पास Vodafone आइडिया का share price है, यानी आप पुराने शेयर होल्डर हो Vodafone आइडिया का, तो उस केस में मैं आपको बोलूँगा कि आप होल्ड कर सकते हैं। इस केस में आप होल्ड कर सकते हो क्योंकि Vodafone आइडिया के अंदर दोस्तों धीरे धीरे जो सिचुएशन है, जो स्थिति है, वो चेंज हो रहा है। बट अभी आपको थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा पड़ेगा एंड पेशेंटली वेट करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप देखा जाए ऊपर की तरफ अगर लेवल्स की बात करें तो ये जो तेरह से चौदह रुपये का लेवल है, यहाँ पे बार बार Vodafone आइडिया को शेयर को यहाँ पे बार बार रेजिस्टेंस फेस करता हुआ नजर आया। तो अब देखना यह है क्या ये fund raising होता है या नहीं होता है। अगर हो गया पॉजिटिवली, अगर हो गया fund raising तो share price दोस्तों आराम से पंद्रह रुपये तक या बीस रुपये तक पहुंच जाएगा। बट अगर नहीं हुआ, फिर से सितंबर की तरह अगर डिले हो गया तो फिर से share price में थोड़ा गिरावट हमें देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों बात करेंगे आज की डेट में कैसा कारोबार रहा Vodafone आइडिया की share price में। Share price ओपन हुआ था आठ रुपये तीस पैसे पे, हाई टच किया पचपन पैसे पे एंड क्लोजिंग दिया आठ रुपये पैंतालीस पैसे पे, करीबन एक से डेढ़ परसेंट आज जंप लगाया Vodafone आइडिया के शेयर। कारोबार की बात करेंगे, जो total number of quantity trade हुआ है आज की डेट पे करीबन नौ करोड़ के आसपास शेयर और डिलीवरेबल परसेंटेज दिखा रहा है करीबन चालीस परसेंट के आसपास शेयर। तो दोस्तों एट the end यही बोलूँगा, देखिए कोई भी कंफर्म न्यूज़ के बगैर आप Vodafone आइडिया में इन्वेस्ट मत करना। ये जो न्यूज़ आया है ये आप, आप देख सकते हो, क्लियर कट लिखा हुआ है कि ऐसा एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि Vodafone आइडिया fund raising कर सकता है। तो जब कंफर्म न्यूज़ आ जाएगा तभी आप इसमें स्मॉल क्वांटिटी पे फ्रेश पोजीशन बना सकते हैं, अदरवाइज आप अभी वेट एंड वॉच ही कीजिए। आपके पास शेयर है तो, तो यहाँ पे आप होल्ड करें। दोस्तों वीडियो को ये भी वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना जरूर एंड वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।